सौ प्रतिशत होम सॉल्यूशन टिप्स चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आशा है आप सब ठीक होंगे। प्रकृति का खजाना अनमोल है, असीमित है। इसमें कई प्रकार के चमत्कारिक और दिव्य गुणों से भरपूर पेड़ पौधे होते हैं जो हमारे आसपास में ही होते हैं, लेकिन हमारे पास में होते हुए भी इस पेड़ पौधे के बारे में हमारे पास कोई जानकारी नहीं होती, हम इसको पहचानते तक नहीं। आज मैं आपको पुदीना के फायदे के बारे में बताऊंगा। पुदीना तुलसी की प्रजाति का एक पौधा होता है जो बहुत छोटा और खुशबूदार होता है। ज़्यादातर भोजन और चाय का जायका बढ़ाने के लिए पुदीना का उपयोग किया जाता है। दोस्तों, इस पौधे का अंग्रेजी नाम मिंट और वैज्ञानिक नाम मेंथा है। ये पौधा अनेक प्रकार की बीमारियों में उपयोग में लिया जाता है। इसके औषधीय गुण किसी चमत्कार से कम नहीं है। ये डिप्रेशन, थकान, सिर दर्द और जी मचलाना जैसी समस्या दूर करता है और वजन बढ़ने से रोकता है। दोस्तों, इसका सेवन करने से पाचन तंत्र दुरुस्त बनता है। इसके अलावा ये अस्थमा को दूर करता है, स्मरण शक्ति बढ़ाता है और त्वचा के लिए फायदेमंद होता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम पुदीना के फायदे के बारे में ही बात करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इसके गुणों के बारे में। दोस्तों, इस पौधे में अनेक प्रकार के औषधीय गुण पाए जाते हैं। दोस्तों, ये पौधा एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है और उचित मात्रा में विटामिन ए पाया जाता है। इसके अलावा इसमें फोलेट, मैंगनीज, आयरन और फाइबर पाया जाता है, जो सेहत के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। इसके पत्तों को चबाने से और इसकी चाय बनाकर पीने से सांसों की बदबू दूर होती है। दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर करना, क्योंकि लाइक करना बिल्कुल मुफ्त होता है। आपके एक लाइक से हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और मोटिवेशन बढ़ने से ऐसी नई नई वीडियो बनाने का हमारा उत्साह बढ़ता है। साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब करें और इस जानकारी को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों, पुदीना खुशबूदार होता है। इसके पत्तों की चाय पीने से भोजन के प्रति अरुचि दूर होती है और भूख बढ़ती है तथा पाचन शक्ति मजबूत बनती है। दोस्तों, पुदीना पेट की कई बीमारियों को ठीक करने की एक कारगर औषधि है। पेट से जुड़ी समस्याओं को दूर करने के लिए प्रतिदिन पुदीना का सेवन करना चाहिए। इसके लिए पुदीने की पत्तियों का ताज़ा रस नींबू और शहद के साथ समान मात्रा में लेने से पेट की हर समस्या दूर होती है। इसके अलावा पुदीने की पत्तियों का ताज़ा रस निकालकर या इसके पत्तों को उबालकर चाय के रूप में सेवन कर सकते हैं। इससे पेट की गड़बड़ी दूर होती है और पाचन शक्ति मजबूत बनती है। दोस्तों, ये सभी प्रकार की खांसी को मिटाता है और फेफड़ों में जमा हुए बलगम को दूर करता है, इसलिए इसे अस्थमा में ज़्यादातर उपयोग में लिया जाता है। खांसी और अस्थमा की समस्या होने पर पुदीने को सुखाकर इसे कपड़े से छानकर चूर्ण बना ले। अब इस चूर्ण को एक चम्मच की मात्रा में दिन में दो बार पानी के साथ सेवन करें या इसकी चाय बनाकर सेवन करें। इससे कुछ ही दिनों में खांसी और अस्थमा से निजात मिलता है।
दोस्तों, ये दोनों प्रकार के ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करता है। ब्लड प्रेशर की समस्या होने पर पुदीने की ताज़ी पत्तों की चटनी बनाकर या इसका रस निकालकर सेंधा नमक, काली मिर्च और किशमिश डालकर इसका सेवन करें। दोस्तों, पुदीना की पत्तियों की चाय बनाकर रोजाना सेवन करने से स्मरण शक्ति काफ़ी तेज बनती है। दोस्तों, पुदीना का तेल बनाया जाता है जिसे पेपरमिंट तेल से जाना जाता है। दोस्तों, ये पौधा दांतों के लिए भी काफ़ी फायदेमंद होता है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि दंतमंजन बनाने में पुदीना का ज़्यादातर उपयोग किया जाता है। ये दांतों को स्वच्छ करता है और सांसों को तरोताज़ा बनाता है। ये मुंह में बैक्टीरिया के विकास को रोक देता है। दोस्तों, ये महिलाओं के लिए भी काफ़ी फायदेमंद होता है। पुदीना की पत्तियों की सूखी चूर्ण को शहद के साथ समान मात्रा में मिलाकर दिन में दो बार पीने से महिलाओं में मासिक धर्म नियमित हो जाता है। दोस्तों, पुदीने की ताज़ी पत्तियों का रस निकालकर नींबू का रस मिलाकर सेवन करने से हिचकी बंद हो जाती है। दोस्तों, इसकी ताज़ी पत्तियों का रस निकालकर आधा कप की मात्रा में हर दो घंटे के अंतराल में पीने से उल्टी और दस्त बंद हो जाता है और डिहाइड्रेशन मिटता है। दोस्तों, इसकी पत्तियों का रस लगाने से अनेक प्रकार के त्वचा रोगों में फायदा होता है। किसी भी प्रकार की चोट और दर्द में इसके पत्तों को पीसकर लगाने से आराम होता है। दोस्तों, ऋतु परिवर्तन के साथ अक्सर सर्दी और जुकाम जैसी समस्या हो जाती है, तो ऐसे में पुदीना के पत्तों को पानी में उबालकर इसकी भाप लेने से तुरंत आराम महसूस होता है।